नेक्स्ट हम करेंगे Levi Civita Tensor. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक जो आपके पास टॉपिक है Levi Civita Tensor, इससे रिलेटेड भी वीडियो है। चलें पहले मैं आपके साथ वो जो है शेयर करती हूँ। ये देखें Levi Levi Civita Tensor है और हम हम देखेंगे कि इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। ठीक है, इसको रिप्रेजेंट आप करते हैं ये ये देखें आपके पास Levi Civita जो है ये टेंसर होता है, इसको ऐसे एप्सिलॉन से रिप्रेजेंट करते हैं और ये थर्ड ऑर्डर यानी थर्ड थ्री इंडेक्स है इसकी, तो इसका मतलब है इसका रैंक क्या होगा, थ्री होगा। आई जे के यानी तीन है ना इंडेक्सेस आपके पास, इसका मतलब इसका रैंक क्या है, थ्री। इसको हम देखते हैं इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। ठीक है, हमें ये तो पता चल गया कि इसको रिप्रेजेंट हम ऐसे कर रहे हैं। अब होगा क्या आपके पास, जैसे आई जे के है, इसको अगर डिफरेंट हो, इसकी वैल्यूज डिफरेंट हो, इसकी वैल्यूज जो है वो आपके पास डिफरेंट हो, ठीक है, तो ये प्लस साइक्लिक हो तो इसकी वैल्यू आएगी वन। ठीक है, यानी आई जे के वैल्यू की डिफरेंट वैल्यू। अब इसको हम देख भी लेंगे कैसे डिफरेंट होंगी, इसकी एग्जांपल हम देख लेते हैं। जैसे epsilon one two three equals to one हमने लिखा। अब मैं ये कह रही हूँ कि ये तीनों इंडिसेस इसके डिफरेंट हैं। ऑफ कोर्स आप देख रहे हैं आई की वैल्यू वन है, जे की टू है, थ्री के की थ्री है, कोई भी इंडेक्स सेम नहीं है। ठीक है, प्लस साइक्लिक होना ज़रूरी है। ठीक है, तो अब मैं देखती हूँ कि ये साइक्लिक को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। आप देखिए इंडिसेस इसके क्या है, वन टू थ्री, या अगर हम नॉर्मल जनरल भी इंडिसेस लिखें साइक्लिक फॉर्म में तो वो क्या होता है, वन टू थ्री, जैसे क्लॉकवाइज आप चल रहे हैं, ये आ रहा है आपके पास। ठीक है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है वन के बाद हमेशा टू, टू के बाद थ्री और थ्री के बाद वन होता है। और हमारे पास इंडिसेस है वो भी ऐसे ही है। वो कैसे है आपके पास, देखें टू जो है पहले सबसे पहले वन लिखा हुआ है, वन के बाद टू लिखा हुआ है और टू के बाद थ्री लिखा हुआ है। तो इसका मतलब है कि ये भी बिल्कुल सही लिखा हुआ है, सही ऑर्डर में ही लिखा हुआ है, ऐसा ही होता है जनरली। तो इसका मतलब है ये मेरे पास एक जो हमारे पास Levi Civita Tensor है, ये किस फॉर्म में, एक तो इसके इंडिसेस आई जे के वैल्यू जो है वन टू थ्री वो डिफरेंट वैल्यूज हैं, इसको भी होल्ड कर रहा है, इंडिसेस डिफरेंट है, प्लस साइक्लिक फॉर्म में भी है, वन के बाद टू आ रहा है, टू के बाद थ्री आ रहा है और ऐसे ही रिटर्न है। तो इसका आंसर क्या होगा, वन होगा। इसका आंसर हमेशा क्या होगा, वन होगा। अच्छा, इसी तरह अब आप देखेंगे कि आपके पास नेक्स्ट हम देख लेते हैं। हम्म, अगर हम इसी की और एग्जांपल देखें तो वो क्या है आपके पास। अब और एग्जांपल आपके पास क्या है, जैसे ये आपके पास तीन मैंने एग्जांपल लिखी हुई है। अब इसमें देखें पहली एग्जांपल तो वही है जो भी हमने डिस्कस कर ली हुई है, जिसमें हमने देखा कि हमारे पास जो Levi Civita Tensor होता है वो किसकी इक्वल होता है, एप्सिलॉन वन टू थ्री के इक्वल होता है, जिसकी इक्वल टू क्या होता है, वन। ठीक है, अब ये तो साइक्लिक था, मैंने देख लिया था कि वन के बाद टू, टू के बाद थ्री बिल्कुल सही ऑर्डर में लिखा हुआ है, तीनों डिफरेंट इंडिसेस भी हैं, तो इसका आंसर आ गया वन।
नेक्स्ट वाली हम, अगर हम ऑर्डर को देखें, जैसे ये है एप्सिलॉन है आपके पास और इसकी वैल्यू क्या लिखी हुई है? Three one two three one two लिखी हुई है। मैं इसको चेक कर रही हूँ कि मुझे ये तो पता चल रहा है कि ये आई की वैल्यू है या आपके पास जे की वैल्यू है, ये के की वैल्यू है, यानी तीनों डिफरेंट तो मुझे नज़र आ रही हैं। अब मैं देख रही हूँ क्या ये साइक्लिक भी है या नहीं है तो उसको मुझे चेक करना है, ठीक है? तो साइक्लिक ऑर्डर में चेक करती हूँ, यहाँ से देखें आप, अगर जो मैंने अभी बना के बताया था आपको, वो आपको नज़र आ रहा हो तो देखें, थ्री के बाद वन वन के बाद टू, बिल्कुल थ्री के बाद वन आ रहा है, वन के बाद टू आ रहा है, ऐसा ही है ना? या अब अगर यहाँ से चलें तो आपके पास क्या होता है, वन से टू आ रहा है, ठीक है, और टू के बाद थ्री आ रहा होता है, लेकिन यहाँ पे हम क्या चले, थ्री से चले, तो चल तो ये भी ऐसे ही रहा है, थ्री के बाद वन, वन के बाद टू, तो ये साइक्लिक फॉर्म में, ठीक है, करेक्ट हो गया, डिफरेंट इंडिसेस भी हो गए प्लस साइक्लिक भी हो गया, तो इसका आंसर हम क्या लिखते हैं कि वन, ठीक है, वो क्या आ गया वन। फिर हम देखते हैं कि नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पास क्या है, नेक्स्ट में हमारे पास एप्सिलॉन आपके पास जो है वो क्या बन रहा है, two three one, two three one बन रहा है। अब इसमें भी मैं देखूंगी कि आ, मेरा जो टू थ्री बन रहा है ये कैसे बन रहा है। अब मुझे पता चल रहा है यहाँ पे भी आई, जे और के तीनों डिफरेंट इंडिसेस हैं, तो एक इसकी कंडीशन तो प्रूव हो रही है भाई, करेक्ट है। दूसरी कंडीशन देखूंगी साइक्लिक है या नहीं है, साइक्लिक है या नहीं है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। मैं देखती थी यहाँ अब इस टाइम ना टू थ्री वन है, यानी टू से चला है, टू से थ्री पे और थ्री से वन पे, बिल्कुल एग्जैक्टली ये साइक्लिक है। तो इसका मतलब है यहाँ पे आई जे के डिफरेंट भी हैं प्लस साइक्लिक भी हैं, तो इधर भी आपके पास एप्सिलॉन की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। इधर भी हम इसकी वैल्यू क्या पुट कर लेंगे, वन हो जाएगी हमारे पास वन, ठीक है। अच्छा, सेकंड कंडीशन अब हम देख लेते हैं कि सेकंड कंडीशन हमारे पास क्या होगी। सेकंड कंडीशन में हम कह रहे हैं कि आई जे के तीनों इंडिसेस डिफरेंट हों लेकिन वो साइक्लिक ना हो, तो आपके पास आंसर आएगा माइनस वन। अब ये हम देख लेंगे कि ये कैसे होगा, यानी तीनों इंडिसेस डिफरेंट, जैसे अभी आपने लिख लिया वन थ्री टू, आप देख रहे हैं आई की वैल्यू यहाँ पे वन है, जे की थ्री और के की टू, तो ये तो हमें नजर आ रहा है कि तीनों इंडिसेस डिफरेंट हैं, ठीक है, तो इसका आंसर वन तो आएगा ही आएगा। अब ये साइक्लिक कैसे नहीं है वो हम चेक कर लेते हैं, ठीक है, वो हम कैसे चेक कर लेंगे अभी देखिए आप, आपके पास यहाँ वन के बाद थ्री, थ्री के बाद टू। अब आप देखिए हम वैसे तो साइकिल यूं चल रहा होता है हमारे पास, नॉर्मल साइकिल क्या है यूं, जैसे अभी हमने एरो एरो बनाया हुआ है, लेकिन ये रिवर्स में चल रहा है। आप देखिए वन के बाद थ्री आ गया है, वन के बाद तो क्या आना चाहिए था, वन के बाद यहाँ पे टू आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन ये उल्टा चल रहा है, वन के बाद थ्री आ गया, थ्री के बाद फिर टू आ गया, तो इस तरह से हमें पता चल रहा है कि ये साइक्लिक फॉर्म नहीं है, ये नॉन साइक्लिक है। तो, तो ये नॉन साइक्लिक है और जब कभी भी हमारे पास नॉन साइक्लिक आता है तो उसका हम आंसर क्या कर देते हैं, उसमें वन तो आएगा लेकिन उसका आंसर जो है वो जो है वो माइनस वन होगा।
ठीक है? इसीलिए हमने उसको माइनस वन लिख लिया। एग्जाम्पल आपको मैंने बता दी। अब इसकी एक और थर्ड प्रॉपर्टी हम देख लेते हैं। थर्ड प्रॉपर्टी आपके पास क्या होगी? थर्ड प्रॉपर्टी आई जे के अब आप लिखेंगे आपके पास क्या हो? रिपीटेड हो। अब रिपीटेड होने का क्या मतलब होगा यहाँ पे? यहाँ पे रिपीटेड होने का मतलब है कि आपके पास कोई भी दो इंडिसेस एक जैसी हो तो आपके पास ये एप्सिलॉन किसके इक्वल हो जाएगा? ज़ीरो यानी आई इक्वल्स टू जे अगर मैं वन यहाँ देखें आई और जे की जगह भी मैंने आई लिख दिया, यानी दो इंडिसेस की वैल्यू सेम हो। इसकी अगर एग्जांपल लिखें तो हमारे पास ये है जैसे। अब आप इसमें देखें, अगर मैं इसको फाइंड करूँ तो आई की वैल्यू क्या है वन जे की टू और के की वैल्यू क्या है वन तो यहाँ से मुझे पता चल रहा है आई और के सेम वैल्यू है, ठीक है? तो जब भी कभी आपके पास दो इंडिसेस सेम हो तीन में से तो उसका आंसर ज़ीरो होगा। यहाँ पे दो इंडिसेस सेम है ज़ीरो यानी यहाँ पे आपके पास एप्सिलॉन वन टू टू है, टू इंडिसेस यहाँ पे सेम बन रही हैं तो आंसर क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो टू इंडिसेस जब कभी भी आपके पास सेम होंगी, आपके पास आंसर क्या आएगा ज़ीरो। यानी दो इंडिसेस रिपीट कर रही हूँ तो आपने हमेशा ख्याल करना है कि आपके पास Levi Civita Tensor जो है उसकी आंसर क्या आएगा ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए आपको कह रही थी फ़र्स्ट कंडीशन में उसका आंसर वन सिर्फ़ इसी कंडीशन में आएगा जब उसके तीनों जो है वो इंडिसेस क्या हो डिफरेंट हो, ठीक है। तो अब आप देखिए फोर्थ हम देखते हैं कंडीशन क्या होगी। फोर्थ कंडीशन में आप देख रहे हैं कि आपके पास जो है वो एप्सिलॉन हम अगर हम लिखें, ठीक है, अगर मुझे उसे रिवर्स करना हो, जैसे ई आपके पास आई जे के है, ठीक है, और मैंने क्या करना हो ऑर्डर चेंज कर देना हो इंडिसेस का, जे मैं चाहती हूँ पहले आ जाए आई बाद में आ जाए, तो क्या होगा, तब आपके पास एक माइनस का साइन आएगा, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास मैंने कोई एप्सिलॉन वन टू थ्री लिखा टेंसर, ठीक है, इंडिसेस के वन टू थ्री है, तो मैं चाहती हूँ टू पहले आ जाए, मैं पहले करने के लिए क्या करूँगी, नेगेटिव साइन ले आऊँगी, बल्कि मैंने यहाँ पे थ्री पहले लेके आई हूँ, थ्री को मैं इधर टू की पोजीशन पे ले आई हूँ, तो मुझे क्या करना पड़ा, नेगेटिव साइन लगाना पड़ा, नेगेटिव साइन निकाला और फिर आपके पास आप देखें चेंज हो गया, वन थ्री टू हो गया, यही इंडिसेस मैंने इंटरचेंज कर लिए, वन थ्री टू हो गए। अब इसको अगर मैंने मजीद इसी चेंज वाले इंडेक्स को मजीद चेंज करना हो तो मैं क्या करूँगी, ये नेगेटिव साइन तो ऑलरेडी था, अब मजीद चेंज करने के लिए भी मुझे एक नेगेटिव साइन यूज करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने रूल बता दिया कि जब भी इंडिसेस चेंज होंगे तो एक नेगेटिव साइन आएगा। जैसे यहाँ पे नेगेटिव साइन आ गया तो क्या होगा आपके पास, यहाँ पे जो आपके पास वन थ्री टू था, लेट्स सपोज मैं इस थ्री को किसकी जगह ला रही हूँ, इस थ्री को मैं वन की जगह लाना चाहती हूँ, तो मुझे एक और नेगेटिव साइन लाना पड़ा, ये भी नेगेटिव साइन था, ये भी नेगेटिव, तो ये नेगेटिव नेगेटिव साइन क्या हो जाएगा पॉजिटिव, और यहाँ पे ये थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी इंटरचेंज हो जाएगी, थ्री इधर आ जाएगा वन इधर आ जाएगा, थ्री वन टू बन गया, ठीक है। तो ऐसे आपने देखा कि जब कभी भी आपको इंडिसेस अगर चेंज करनी पड़ रही हो तो आप क्या करते हैं, नेगेटिव साइन लगा के चेंज करते हैं, डायरेक्टली उसको चेंज नहीं कर सकते।
जी, ये आपको जो मैंने अभी चीज़ें बताई, ये आपको जो है Levi Civita Tensor की कुछ प्रॉपर्टीज़ बताई थी, अगर ये आपको पता हो तो बहुत अच्छा है, ये आपने बड़े अच्छे से करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, ये पढ़ेंगे इसमें कि आपने करना कैसे है, ठीक है। आपके पास रैंक थ्री के लिए आप यूज़ करते हैं, ठीक है, ये एंटिटी है जो आप यूज़ करते हैं, और इसको आप क्या कहते हैं, इसके टू डिफरेंट नेम्स भी हैं, ठीक है। एमसीक्यूज के पॉइंट से आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपको इसके बाकी डिफरेंट नेम्स भी पता हो कि let's suppose आपको कह देते हैं ऑल्टरनेटिंग टेंसर की आप फॉर्म लिखें तो आपको पता हो कि वो एक्चुअली Levi Civita Tensor ही है, ठीक है। या आप इसका तीसरा नाम है परम्यूटेशन टेंसर, तो परम्यूटेशन टेंसर के तौर पे भी इसको ही यूज़ किया जाता है, इसीलिए इसके तीन डिफरेंट नाम हैं। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए वही बातें जो भी मैंने आपको एक्सप्लेन की हैं वो लिखी हुई हैं, ठीक है। आई जे के तीन डिफरेंट इंडिसेस हैं। अब यहाँ भी आपको बता रहे हैं कि I J K is an even permutation of one two three. Even permutation का मतलब क्या है, आपके पास साइक्लिक फॉर्म है, जैसे हम अभी चले, ठीक है, वन टू थ्री में, तो उस, उसका आंसर क्या है, वन है, ठीक है। तीनों डिफरेंट है आपके पास, ये वन। और अगर आपके पास इसकी ऑड परम्यूटेशन यानी ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहा हो तो क्या है, माइनस वन, ठीक हो गया। Any two of I J K are equal, यानी ये जो मैंने आपको बताया था ना कि दो इंडिसेस सेम हो जाए तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि तीन इंडिसेस क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए, प्लस वो साइक्लिक हो, यानी इवन परम्यूटेशन हो रही हो, तो आपके पास आंसर क्या आएगा, वन। और आई जे के दोनों तीनों क्या हो, ऑड इंडिसेस हो। अगर ऑड इंडिसेस हो और क्या हो उनकी वैल्यू क्या हो, उनमें आप देखें कि उनमें आपके पास आई जे के ऐसे आ रहा हो कि तीनों डिफरेंट वैल्यू भी हो लेकिन नॉन साइक्लिक हो, साइक्लिक फॉर्म में ना हो, तो वो ऑड परम्यूटेशन होती है, उसका आंसर क्या आता है आपके पास, माइनस वन, ठीक है। ये इसकी एक जनरल रिप्रेजेंटेशन आपको बता दी गई है। फिर इसी तरह आपको पास जैसे हमने क्रोनिकर डेल्टा में यूनिट वेक्टर्स को जो हमने कर्वीलिनियर में पढ़े थे, अगर उनको लिखें तो क्या होगा। अब आप देखें कि आपके पास E one है डॉट ई वन, अगर डॉट इस तरह आप ले रहे हैं तो आपके पास वन आ जाएगा, ठीक है। अगर डिफरेंट है तो आपके पास क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और अगर आप ऐसे लें, यानी एक डॉट एक ट्रिपल प्रोडक्ट आप ले रहे हैं, डॉट और बाकी डॉट का क्रॉस प्रोडक्ट के साथ लेंगे, ठीक है, तो वो क्या आएगा, वन, ठीक है। अब आप इसमें एक चीज़ देखिएगा, अगर मैं इनका ले भी रही हूँ ना डॉट प्रोडक्ट, तो तीन है, ये मेरे पास अभी क्या है, तीन आपके पास यूनिट वेक्टर्स हैं, तो आप दे रहे हैं E one है dot E two cross E three, यानी जो क्रॉस होगा वो इस ई वन से डिफरेंट, दो डिफरेंट इंडिसेस पे होगा। यहाँ पे अगर टू का ले रहे हैं तो थ्री वन पे होगा, या थ्री ले रहे हैं तो वन टू पे होगा। तो आप ओवरऑल देख रहे हैं कि ट्रिपल प्रोडक्ट में हमारे पास यहाँ तीन डिफरेंट इंडिसेस का वो ले रहे हैं आप प्रोडक्ट, तो उसका आंसर क्या आएगा, वन, ठीक है। फिर उसके बाद आप आगे देखें, यहाँ पे अभी मैंने क्या किया, इसको इंटरचेंज कर लिया, जैसे यहाँ पे ई वन हैट का डॉट प्रोडक्ट ले लिया, यहाँ टू थ्री था तो यहाँ मैंने क्या कर दिया, थ्री टू कर दिया, ठीक है। ये तो मैं एक साइक्लिक वे में चल रही थी, वन के बाद टू, फिर टू के बाद थ्री, यहाँ पे क्या था, टू के बाद थ्री और थ्री के बाद वन, ये सारे साइक्लिक फॉर्म में थे। तो साइक्लिक फॉर्म में आपके पास इनकी क्रॉस ट्रिपल प्रोडक्ट भी वन दे रही थी, लेकिन यहाँ साइक्लिक नहीं रही। यहाँ देखिए वन है तो मैंने इसको थ्री को पहले ले आई और टू को बाद में, ये जो टर्म मैंने लिख ली। फिर इसी तरह यहाँ टू है तो यहाँ पे भी मैंने वन पहले ले आई, थ्री बाद में ले आई। फिर आपके पास यहाँ पे थ्री है तो मैंने क्या किया, टू पहले ले आई, वन बाद में ले आई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस वन, क्योंकि ये अब साइक्लिक फॉर्म में नहीं रही। आप देखिए वन के बाद थ्री आ रहा है, थ्री के बाद टू, जबकि एक्चुअली वन के बाद टू होता है और टू के बाद थ्री। तो ये अभी आपके पास साइक्लिक फॉर्म नहीं रही, इसका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस वन। और यहाँ थर्ड में, थर्ड में आप देखेंगे, आप देखें E one hat dot E two cross E two. अब मैंने यहाँ पे ट्रिपल प्रोडक्ट तो ले रही हूँ, लेकिन आपके पास यहाँ देखें दो आपके पास यूनिट वेक्टर सेम है, यानी उनके इंडिसेस बिल्कुल सेम है। तो जहाँ पे टू इंडिसेस सेम हो जाती होती हैं उनमें हमेशा Levi Civita Tensor जो है उसकी वैल्यू क्या आ जाती है, ज़ीरो। यहाँ पे देखें ई टू सेम हो गए, यहाँ पे आप देखेंगे ई वन सेम है, ये देखें ये भी ई वन है, ये भी ई वन है, तो इन तीनों ट्रिपल प्रोडक्ट में आप देखेंगे यूनिट वेक्टर्स में से दो इंडिसेस सेम है, तो इसका आंसर भी जीरो। यहाँ पे भी आपके पास दो इंडिसेस सेम हो रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक है, इस बात का आपने ख्याल रखना है। अच्छा, अब यहाँ पे इस, इसी ये जो भी आपको तीन बातें बताई हैं, इसी का एक जनरल उन्होंने फॉर्म बना दिया है, E I dot E J cross E K का, ठीक है। तो वन अगर ये क्या है, इवन परम्यूटेशन है, अगेन वही बात है कि आपके पास तीनों डिफरेंट हों प्लस साइक्लिक हों। माइनस वन जब तीनों डिफरेंट हों प्लस और और परम्यूटेशन आप कह रहे हैं, माइनस वन का मतलब है आई जे के तीनों डिफरेंट होंगे लेकिन साइक्लिक नहीं होंगे। और यहाँ पे आपके पास क्या है, any two I J K are of equal, यानी आपके पास दो कोई आई जे के इक्वल में से इक्वल बन जाए तो तब आपके पास आंसर हमेशा जीरो आता है, ठीक है। इसका ये एक जनरल एक्सप्रेशन आपके पास आ गया। फिर उसके बाद आप देखेंगे, उसके बाद आप देखें कि आपके पास ये आ रहा है, ठीक है। ये आपके पास एक जनरल एक्सप्रेशन, इसको अगर लिखें, इसको Levi Civita Tensor को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एक इसका फार्मूला ये भी होता है, इस तरह भी आप लिख सकते हैं, जबकि आई जे के की वैल्यू क्या है, वन टू थ्री, ठीक है। तो अब आपने इसमें एक और चीज़ भी देखनी है कि जो आपके पास ये Levi Civita Tensor होता है, ये यूज़ किया जा सकता है एक्सप्रेशन फाइंड करने के लिए जिसमें ऑर्डर आपके पास क्या हो, थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का। अगर आपने डिटर्मिनेंट फाइंड करना हो Levi Civita Tensor से, तो उससे आप ये एक्सप्रेशन भी थ्री क्रॉस थ्री का फाइंड कर सकते हैं। जी, अभी हम इसका जो है मैं आपको बता रही हूँ, जो मैंने अभी आपको बताया कि अगर डिटर्मिनेंट आपने किसी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का फाइंड करना हो तो आप Levi Civita Tensor use कर सकते हैं, वो भी हम यूज़ करके देखेंगे कि एक्चुअली वो कैसे फाइंड कर सकते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन लॉ के लिए आप जो फार्मूला यूज़ करते हैं वो आपके पास ये होता है, ठीक है।
ट्रांसफॉर्मेशन लॉ भी मैं आपको बताऊँगी, उससे आपको और क्लियर हो जाएगा। नॉर्मली ये होता है आपके पास, जैसे अभी यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे आपको बताया हुआ है कि आपके पास एप्सिलॉन और यहाँ प्राइम है। ट्रांसफॉर्मेशन लॉ ये होता है आपके पास, अगर एक नॉर्मल एक्सिस से आप क्या कर रहे हो, प्राइम्ड में जा रहे हो, ठीक है, तो प्राइम्ड को कैसे लिख सकते हैं, यही आपके पास जो था Levi Civita Tensor, उसको आई जे के लिखे साथ प्राइम लिखा होगा आपने, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, अल्फा बीटा गैमा होगा, तो उसको आप कैसे लिखेंगे, A I alpha A J beta और ए के गैमा होगा, ठीक है, ये मल्टीप्लाई हो होगा, इंडिसेस आपके पास ऐसे आ रहे होंगे। अब अगर हम देखें, ये आपने अभी याद कर लेना है, ये आगे मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन मजीद भी कर दूंगी आपको। डिटर्मिनेंट फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, देखिए मैंने डिटर्मिनेंट लिख लिया किसी भी मैट्रिक्स का, let's suppose मुझे ए मैट्रिक्स का चाहिए तो मैं ए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट लिखूंगी, साथ आपके पास क्या है ई आई जे के, ठीक है, और इक्वल्स टू किसके बन रहे हैं, A I alpha A J beta A K gamma, और ये आपके पास ई अल्फा बीटा गैमा आ रहा है, ठीक है। इसको हमने एक्सप्रेस करना है, आपने इसकी एक्सपेंशन करनी है तो कैसे करेंगे, देखें अगर कोई आपको मैट्रिक्स गिवन है जिसमें आपको कोई ना कोई ऑफ कोर्स उसकी वैल्यूज गिवन होंगी, जैसे आपको यहाँ पे गिवन है, तो वो किसके इक्विवेलेंट होती हैं, इसका मतलब होता है ये ए मैट्रिक्स है ना, तो उसमें फर्स्ट फर्स्ट एंट्री कैसे होगी, इसकी फर्स्ट एंट्री आप ऐसे करते होते हैं, जैसे मैं ए लिखूँ ना यहाँ पे, तो ये आपके पास ऐसे होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी, फर्स्ट रो है तो तीनों जगह फर्स्ट वन वन आ जाएगा, ये इसकी पहली एंट्री है तो यहाँ सात क्या आ जाएगा आपके पास वैल्यू, सात इसकी वैल्यू आ जाएगी, पहली वैल्यू आ जाएगी, पहली टर्म है तो वन, सेकंड टर्म के लिए टू, थर्ड टर्म के लिए क्या आ जाएगी थ्री, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा A one one, A one two और ए वन थ्री, तो इसका मतलब है ये ए वन वन है, ये ए वन टू है और ये क्या है आपके पास ए वन थ्री है, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद आप देखेंगे आपके पास नेक्स्ट नेक्स्ट टर्म जो आती है, जो ये वाली टर्म होती है, ये आपके पास क्या होती है ए, इनको भी मैं लिख के बता देती हूँ आपको, जैसे यहाँ पे मैंने लिख दी ए, ठीक है। तो ये सेकंड रो है इसलिए इन सब के साथ पहली जो इंडेक्स आएगी वो क्या आएगी, टू आएगी, सेकंड रो है तो टू आएगी। अब फर्स्ट टर्म है तो टू के साथ क्या आएगा वन, सेकंड टर्म है तो टू के साथ क्या आ जाएगा टू, थर्ड टर्म है तो उसके साथ क्या आ जाएगा टू के साथ थ्री, ठीक है। तो ये आपके पास A two one, A two two और ए टू थ्री बन रहा होता है। नेक्स्ट आपके पास अब ये क्या है आपके पास फर्स्ट सेकंड और थर्ड, थर्ड रो है तो मैं क्या करूँगी, मैं इसके साथ जो तीनों टर्म्स होंगी मेरे पास, इनकी फर्स्ट टर्म क्या आ जाएगी, फर्स्ट इंडेक्स इन सब की आ जाएगी वन, सॉरी थ्री, थ्री आ जाएगी, यहाँ पे भी थ्री, यहाँ पे भी थ्री, यहाँ पे भी आपके पास थ्री आ जाएगा। पहली इंडेक्स आपके पास क्या हो जाएगी वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू, यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो ये आप देखें A three one, A three two, A three three, ये आपके पास ऐसे आपके पास तीनों जो है इन, इनके इंडेक्सेस आ रहे होते हैं, ठीक है। ये सारी टर्म्स कंपोनेंट्स इसके ऐसे बन रहे होते हैं। तो अभी आपके पास अभी सिर्फ एक मैट्रिक्स गिवन है और हमने फाइंड कर लिया कि उसकी ये वैल्यू ये होंगी, ठीक है।
अब हमने करना क्या हमने डिटर्मिनेंट फाइंड करना है। हम करेंगे जो हमारे पास एक फार्मूला गिवन है डिटर्मिनेंट फाइंड करने का, जो भी हमने देखा था, वो क्या था? A determinant epsilon i j k equals to A i alpha A j beta A k gamma epsilon alpha beta gamma ये था हमारे पास, ठीक है? अब हमने क्या करना है? इसमें हमने वैल्यूज़ लिखनी है आई जे के की। तो आई की वैल्यू पहले वन पुट करेंगे और जे की के जे की टू और के की थ्री ठीक है? ये हमने नॉर्मली जिस तरह आई की वन और J two one two three हमने पुट कर दिया। देखिए एप्सिलॉन वन टू थ्री आपने वैल्यूज़ पुट कर ली। अब आप क्या करना है? आपने डिटरमिनेंट इस ए मैट्रिक्स का फाइंड करना है। अब आपने जब ये वन टू थ्री पुट कर लिया ना, और आप देख लें आई की जगह वन पुट किया हुआ है, यहाँ पे आई जहाँ जहाँ है, कहाँ है आपके पास? ये आई की वैल्यू है, यहाँ इसकी जगह क्या पुट कर लिया आपने वन जे की जगह मैंने क्या पुट करना है? टू तो मैंने जे की जगह टू के की जगह क्या? थ्री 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 और ये आपके पास E epsilon alpha beta gamma है। ये ये ऐसा कैसा ही रहेगा, यहाँ पे भी अल्फ़ा बीटा गैमा की वैल्यूज़ ऐसे के ऐसे ही रह जाएँगी। ये होगी आपके पास। अच्छा अब आपने क्या करना है? अब आप देख रहे हैं कि आपके पास एप्सिलॉन वन टू थ्री है और ए आपके पास जो है वो इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करना है। अब पहले आप देख रहे हैं कि आपके पास जो ये मैंने लिखा है, मैंने तो आपको बताया हुआ है कि Levi Civita Tensor की वैल्यू जो होती है, हमने उसको देखना होता है कि उसके इंडिसेस डिफरेंट हैं प्लस साइक्लिक हैं या नहीं है। तो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आई जे के यानी वन टू थ्री ये तो डिफरेंट तो हैं, पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है। प्लस आप देख रहे हैं कि आपके पास वो साइक्लिक फॉर्म में भी है, वन के बाद टू आता है और टू के बाद थ्री, तो यहाँ पे तो आपके पास बिल्कुल साइक्लिक फॉर्म में ये मेंशन है, ये देखिए वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, तो ये तो साइक्लिक फॉर्म में भी है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, इसके इस, इस सारे की जगह वैल्यू क्या लिख देंगे वन, क्योंकि ये साइक्लिक प्लस डिफरेंट इंडिसेस हैं। तो इस इस टर्म की जगह क्या आ जाएगा वन। यहाँ पे आप देखिए अब डिटर्मिनेंट आपके पास ऐसे ही रह गया, यहाँ पे वन आ गया, यहाँ पे बाकी सारी वैल्यूज वैसे के वैसे लिखी हुई हैं, ठीक है। अब आपने इस टर्म को थोड़ा स्टार्ट पे ले आए और बाकी आपने A one alpha, A two beta और ए थ्री गैमा यहाँ पे लिख लिया। अब हम मजीद देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब हम ये देख रहे हैं कि हमारे पास जो अल्फ़ा बीटा गैमा है, अगर हम उनको यूज़ करेंगे तो हमारे पास ये जो Levi Civita Tensor है, इसकी कितनी वैल्यूज़ बन सकती हैं पॉसिबल, ठीक है। मतलब इसकी कितनी पॉसिबल वैल्यू बन जाएँगी वो हमने देखनी है, यानी alpha beta gamma I J के लिखते हैं या अल्फ़ा बीटा गैमा लिख लें, तो इसकी हमने वैल्यूज़ देख लेनी है हमारे पास क्या बन रही होंगी। अब आप देखें कि इसकी कॉम्बिनेशंस हम चेक कर लेते हैं, या आप इसको अल्फ़ा और बीटा और गैमा कर लीजिएगा, ठीक है। अब आप देखें, let's suppose मैं अल्फ़ा को वन करती हूँ, ठीक है, अल्फ़ा वन कर लेती हूँ, और अगर अल्फ़ा को मैं वन लिखती हूँ तो इसका मतलब है बीटा और गैमा की मेरे पास क्या वैल्यू आ सकती है। बीटा की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे टू लिखूँगी, टू आएगी, तो गैमा क्या होगी थ्री, क्योंकि मेरे पास डिफरेंट इंडिसेस होनी चाहिए ना हमेशा, अल्फ़ा बीटा गैमा की तीन डिफरेंट इंडिसेस है। तो अगर मैंने इसको वन चूज कर लिया अल्फ़ा को, तो बीटा क्या होगा, या तो टू होगा या थ्री होगा, इसलिए मैंने उसको एक दफ़ा टू सेलेक्ट किया और एक दफ़ा थ्री सेलेक्ट किया। तो जब बीटा और अल्फ़ा दोनों केसेस में भी देखिए वन है, अगर अल्फ़ा को वन चूज किया तो बीटा मेरे पास या टू है या थ्री है, तो एक कॉम्बिनेशन ये बन जाएगा, बीटा को टू चूज करूँगी तो गैमा को ऑटोमेटिकली मुझे थ्री चूज करना पड़ेगा, वो मैंने थ्री चूज कर लिया।
फिर अब मैं देख रही हूँ कि अल्फ़ा मेरे पास अगेन वन है, बीटा क्या हो जाएगा थ्री, बीटा थ्री हो जाएगा और गैमा क्या हो जाएगा टू, क्योंकि गैमा ऑफ़ वन और थ्री से डिफरेंट होना चाहिए, वो क्या हो गया टू, ठीक है। तो ये दो कॉम्बिनेशन ये बन गए। नेक्स्ट मैंने एसी अल्फ़ा को क्या चूज़ किया, टू चूज़ किया। अल्फ़ा को अगर मैं टू चूज़ करूँगी यहाँ पे तो मैं देखूँगी कि बीटा की वैल्यू क्या होगी। बीटा की वैल्यू मेरे पास वन हो जाएगी और गैमा की थ्री। अगर अल्फ़ा को टू चूज़ करूँगी तब भी मेरे पास बीटा के लिए दो ऑप्शन है, या तो उससे मैं वन चूज़ करूँ, अदर देन टू चूज़ करना है, ये तो मुझे पता है बीटा और गैमा अभी इस केस में मुझे अदर देन टू चूज़ करना है डिफरेंट इंडिसेस करने के लिए। तो बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, या वन हो जाएगी या थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो एक कॉम्बिनेशन मैंने वन और थ्री का लिख लिया। तो जब मैंने बीटा वन चूज़ किया तो मुझे गैमा सिर्फ मेरे पास ऑप्शन ही नहीं थी, थ्री चूज़ करना पड़ा। फिर यहाँ पे मेरे पास बीटा अगर थ्री है तो गैमा मुझे वन चूज़ करना पड़ा, क्योंकि टू थ्री हो जाते हैं और ये वन बचता है। इसी तरह आपके पास क्या करेंगे आप, अगर अल्फ़ा अल्फ़ा आपके पास क्या हो थ्री, अल्फ़ा की वैल्यू क्या है मेरे पास यहाँ पे थ्री है, थ्री चूज़ की हुई है, तो बीटा की वैल्यू अगर दो ऑप्शन हो सकती है, बीटा की या वन हो सकती है या टू हो सकती है। तो मैंने एक कॉम्बिनेशन में वन चूज़ कर ली, दूसरे कॉम्बिनेशन में चूज टू चूज़ कर ली। तो पहले कॉम्बिनेशन में जहाँ पे मैंने वन चूज़ की वहाँ देख रही हूँ मेरे पास बीटा की वैल्यू वन है, अल्फ़ा की वैल्यू थ्री है, तो गैमा की क्या होनी पड़ेगी टू। उसके लिए मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं बची तो मुझे उसे टू ही डिफरेंट इंडिसेस करने के लिए चूज़ करना पड़ेगा। फिर अगेन आप देखेंगे कि अल्फ़ा की वैल्यू थ्री है और बीटा की वैल्यू जब मैंने टू चूज़ की हुई है तो गैमा की क्या है वन है। तो ये पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं जहाँ पे मुझे वैल्यू ज़ीरो नहीं मिलेगी, क्योंकि ज़ीरो तब मिलती जब मेरे पास कोई ना कोई दो इंडिसेस एक जैसी होती। तो यहाँ पे हमारे पास तीन डिफरेंट इंडिसेस अगर बनाएं इसकी इसकी क्या पॉसिबल वैल्यूज हो सकती थी, टोटल सिक्स कॉम्बिनेशन हो सकते थे मेरे पास, वो मैंने यहाँ पे लिख लिए। तो अब यही सिक्स कॉम्बिनेशन आप अंदर इसके सब्सटीट्यूट करेंगे लाइक this. देखिए आपके पास क्या था इक्वेशन में था आपके पास A alpha beta gamma, A one alpha, A two beta और ए थ्री गैमा, ठीक है। तो अब आप देखिए पहला कॉम्बिनेशन जैसे आपने लिखा, पहला कॉम्बिनेशन यहाँ से मैंने चूज किया वन टू थ्री, ठीक है। तो क्या हो गया आपके पास Levi Civita tensor E one two three हो गया। और अब आप देखें वन टू थ्री जब मैंने लिख लिया, यहाँ वन टू थ्री लिखने के बाद मुझे पता चल रहा है कि यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या है वन है, बीटा की वैल्यू क्या है टू है और गैमा की वैल्यू क्या है थ्री है, ठीक है। तो पहली टर्म ए वन अल्फा था, अल्फा की वैल्यू क्या है वन, ए वन वन हो जाएगा। फिर मेरे पास बीटा की यहाँ पे क्या था ए टू गैमा था, ए टू गैमा था ना मेरे पास यहाँ पे, अगर मैं इसको ऊपर आपको दिखा दूँ तो मेरे पास यहाँ पे क्या था A one alpha A two beta और फिर ए थ्री गैमा, तो ए टू बीटा है हमारे पास। यहाँ पे क्या है ए टू बीटा, अब बीटा की वैल्यू क्या है टू है, यहाँ पे बीटा की मैंने टू पुट कर दी, गैमा की क्या है थ्री, तो थ्री हो जाएगा। तो ये आपके पास कॉम्बिनेशन बन जाएगा। फिर प्लस आपके पास नेक्स्ट कॉम्बिनेशन आपके पास क्या है, नेक्स्ट कॉम्बिनेशन मैंने वन थ्री टू यहाँ चूज किया था, वो मैंने लिख लिया एप्सिलॉन वन थ्री टू। और यहाँ पे अब आपने क्या करना है, ए के साथ अल्फा बीटा गैमा की वैल्यू लिखनी है, अल्फा की वैल्यू वन, बीटा की वैल्यू थ्री, गैमा की वैल्यू टू, तो ये कॉम्बिनेशन आ जाएगा आपके पास। नेक्स्ट आपने क्या किया, नेक्स्ट आपने टू वन थ्री चूज किया, तो यहाँ देखें एप्सिलॉन टू वन थ्री और आपके पास ये आपके पास इसको अब आपने लिखना है। तो अल्फ़ा बीटा गैमा क्या है? टू वन थ्री अल्फ़ा की जगह टू बीटा की जगह वन और गैमा की जगह थ्री इसी तरह आप ये इन टोटल सारे सिक्स के लिए कॉम्बिनेशन यहाँ पे लिखेंगे तो आपके पास ये सिक्स टर्म्स बन रही होंगी, ठीक है? यहाँ ओपन करके अभी आपके पास क्या आ रही हैं? टोटल सिक्स टर्म्स आ रही हैं। अब इन सिक्स टर्म्स को आप देखें, बाकी सब चीज़ें तो ठीक है। इन सिक्स टर्म्स के लिए मैं देखूँगी कि ये जो मेरे पास ये वैल्यूज़ हैं, इनको मैं चेक कर सकती हूँ कि इनकी वैल्यूज़ क्या होगी, ठीक है? क्योंकि जब मुझे तीन इंडिसेस गिवन हो उनकी वैल्यूज़ तो उसको मैं चेक कर सकती हूँ कि वो डिफरेंट हैं इंडिसेस या नहीं प्लस साइक्लिक हैं या नहीं तो उससे मैं उनकी वैल्यूज़ फाइंड कर सकती हूँ, ठीक है? तो इन सिक्स इंडिसेस में अभी मैं देखती हूँ कि मेरे पास बारी बारी मैंने सारे यहाँ पे अलग से लिख लिए और मैं देख रही हूँ कि ई वन टू थ्री है। ई वन टू थ्री है, यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि वन के बाद टू ही होता है, टू के बाद थ्री होता है। एक तो ये तीनों डिफरेंट इंडिसेस हैं प्लस साइक्लिक है तो इसका आंसर वन आ जाएगा। अब यहाँ पे आपके पास तीन डिफरेंट इंडिसेस तो हैं, लेकिन वन के बाद थ्री आ रहा है, जबकि हमें पता है कि वन के बाद क्या आता है, टू आता है। तो ये एक डिफरेंट साइक्लिक नहीं फॉर्म लग रही, इसीलिए इसका आंसर माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पे भी देखें, यहाँ पे आपने जो कॉम्बिनेशन फाइंड किया था ना, वो यूँ थे, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद वन, यूँ चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आप देखें आपके पास टू के बाद वन है, टू के बाद आप देख रहे हैं थ्री है, इसका मतलब है ये नॉन साइक्लिक है, तो इसका डिफरेंट तो है लेकिन नॉन साइक्लिक है तो इसका आंसर माइनस वन। यहाँ पे भी टू थ्री वन, अब देखिए टू के बाद थ्री है, थ्री के बाद वन है, ये तो साइक्लिक फॉर्म में, इसीलिए इसका वन, इंडिसेस भी डिफरेंट प्लस साइक्लिक तो वन आंसर। यहाँ नेक्स्ट आप देखें थ्री वन टू, थ्री के बाद वन, वन के बाद टू, ये भी साइक्लिक फॉर्म में बन रहा है, इसका आंसर वन आ जाएगा। फिर उसके बाद आप देखेंगे थ्री के बाद टू और टू के बाद वन। अब आप देखें थ्री के बाद वन आता है साइक्लिक फॉर्म में, थ्री के बाद टू नहीं आता, तो ये आपके पास नॉन साइक्लिक बन रहा है, इस, इसलिए इसका आंसर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैंने क्या करना है, ये जो वैल्यूज सारी फाइंड की हैं, ये सारी वैल्यूज मैं इनकी जगहों पे रिप्लेस कर दूंगी। देखिए यहाँ पे मैंने लिख लिया, जहाँ पे नॉन साइक्लिक था वहाँ माइनस वन और बाकी आपके पास ऐसे आ गए, ठीक है। अब इसको आपने सेट करके आपके पास ये एक फॉर्म बन गई, ये एक फॉर्म बन गई, यहाँ पे हमने जो है वो भी फाइंड कर लिया कि हमारे पास कैसे थी, ठीक है। अब अब जब ये फॉर्म बन गई ना, अब बहुत ईजी रह गया आपके लिए। कैसे? अब आप सोच रहे होंगे कि ये A one one, A two two, A three three, इनकी वैल्यूज कहाँ से लेंगे? तो मैं आपको बच्चों बता दूं, मैट्रिक्स, बिल्कुल वेरी गुड, मैट्रिक्स से।
मैट्रिक्स से।
मैट्रिक्स पे हमने बिल्कुल शुरू में चूज किया हुआ था। देखिए ए वन वन आपके पास क्या था, टू, ए वन टू क्या था, वन, ए वन थ्री क्या था, माइनस थ्री, ठीक है। तो अब तो बहुत ईजी हो गया हमारे पास। अब जब फाइनल फॉर्म आ गई तो मैंने मैट्रिक्स से ए वन वन की वैल्यू चूज कर लेनी है। ए वन वन की आप देखें फोर टू है, ठीक है। मैं अगेन आपको मैट्रिक्स दिखा देती हूँ। ए वन वन की वैल्यू जो है वो आपके पास टू है। देखिए ए वन वन की वैल्यू क्या थी, टू थी, ठीक है। और आपके पास ए टू टू और ए थ्री थ्री की वैल्यू भी देख लें। चलें, ए टू टू की वैल्यू क्या आपके पास फोर है, ए थ्री थ्री की वैल्यू क्या आपके पास है वन है।
सही हो गया? तो अभी देखें, यहाँ पे मैंने क्या लिखा हुआ है? ए टू टू की जगह फोर ए थ्री थ्री की जगह वन ठीक है? ये आपस में मल्टीप्लाई होंगे, फिर माइनस का साइन ये वैसे, फिर आपने आगे जितनी भी ये एंट्रीज होंगी, ये मैट्रिक्स से देख के आपने कर लेनी है, ठीक है? तो ये आप मैट्रिक्स से देख के सारी एंट्रीज कर लेंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे और आपके पास आंसर आ जाएगा माइनस ट्वेंटी एट। ये आपने क्या फाइंड किया? डिटर्मिनेंट फाइंड किया। अगर आपको कहा जाए कि Levi Civita Tensor को यूज़ करके आप डिटर्मिनेंट फाइंड करें तो आपने ऐसे फाइंड करना होगा, सही है?